हेलो फ्रेंड्स वेगम बैक टू माई चैनल आज हम आपको कुछ ऐसे टॉप फाइव पुलिस्ट गैजट्स के बारे में बताने वाल है जिनका यूज करके आप अपनी लाइफ को आसान बना सकते हो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्रा अड़क्टर यह गैजट दिखने में बहुत ही चोटा है इस गैजट का आप कहीं पर भी इस्तमाल कर सकते हो जिसे कि कोई भी कार हो उस कार की गंदी एयर आप इस गैजट से निकाल सकते हो प्यूरिफाय करते हो इस गैजट में दो यूस्बी पोट दिये गए है जिसकी प्रेंड्स क्या आपके घर में भी कोई कुद्दा या बिल्ली है जो आपके ऑपिस जाने के अबाद आपके घर को तैस्नेस करते हैं उस समय में यह गैजट आपके काम को आता है इस गैजट का नाम है रोबो वाक 11S यह गैजट दिखने में बहुत ही चोटा है रोबोटिक यह और अटमार्टिक है इस गैजट की मदद से आप अपने घर को अच्छी तरह से किलीन कर सकते हैं यह गैजट बहुती ठोड़ी देर में अपने घर को अच्छी तरह से कलीन कर देता है इसको ज़्यादा मेत करने की ज़रुर। नहीं फ्रेंड्स आपको Carlo करना है इसको च इस्तमाल आप कहीं पर भी कर सकते हो कि प्रेंट्स क्या आप इस्तमाल करते हो या मोबाइल पर कोई भी काम करते हो कोई भी वर्क करते हो लेकिन आपके चार्जिंग बहुती जल्द खतम हो जादी है बाद में आपको उसको सौकेट में लगाना पड़ता है चार्जिंग के ल तो माय में आपके काम को आता है हमारा यह नया यह गैजट इस गैजट का नाम है युएफी स्मार्ट चार्जर इस चार्जर को छे सुर्ट डियेगए है जिसकी मुदर्स से आप कोई भी छे प्रकार के डिवासे इसमें लगा सकते हो इस gadget में एक ऐसा socket दिया गया है जो main socket है जिसको आपको main board में लगाना पड़ता है बाद में अब इसको कोई भी आपके घर के device के charger लगा सकते हो और बहुती आसानी से आपकी mobile की charging कर सकते हो यह device बहुती छोटा है बहुती सस्ता है इसको आप कही पर भी इस्तमाल कर सकते हो फ्रेंड्स अगला जो gadget है वह gadget आपके बच्चों के लिए बहुती खास है इस gadget का नाम है writing pad यह gadget दिखने में बहुती छोटा है बहुती अच्छा है और stylish है इसके color देखकर आपके बच्चे भी बहुती खुश हो जाएंगे इस gadget की मदश से आप इस पर कोई भी चित्र बना सकते है कुछ भी लिख सकते है और उसको erase भी कर सकते हो इस gadget में दो ऐसे option दिए गए है जिसकी मदश से आप आपके बना हुए चित्र erase कर सकते हो यह gadget दिखने में बहुती stylish है बहुती अच्छा है और सुस्ता है इस gadget की मदश से आपके बच्चे इस पर कोई भी drawing सीख सकते है और कुछ भी लिखना सीख सकते है बहुती चल्दी से जब इसका पीछे वाला बटन लॉक पोजिशन में होता है तब आप इस writing pad पर कुछ भी लिखते हो और इसको erase करने की कोशिश करते हो तो यह erase नहीं होता जबकि आप इसके पीछे वाला बटन जो है उसको on पोजिशन में रखते हो तब ही आप जो भी लिखोगी उस पर कर सकते हो कुछ भी ड्राइंग कर सकते हो वह भी बहुत ही असानी से अगला जो हमारा गैजट है उस गैजट का नाम है फोल्डेवल टेवल फ्रेंड्स क्या आप आप आफिस का काम करते हो अगर करते होंगे तो आपके घर में एक लैप्टाप जरूरू होगा और आप जब आपने लैप्टाप पे काम करते है तब आप अपने लैप्टाप को कही पर विंख देते हैं और अपना काम करना चालू करते है complaint-व जैसे क्या होता है आपके हाथ दुखने चालू होते उसी जगह पर काम पर आता है हमारा यह ग्याजटееट्स एह गैजट बहुत ही छोट और इसके फोल्डिंग फीचर की वज़ेसे आप इसको कही पर भी ले जा सकते हो क्यारी कर सकते हो और आपने आफिस का काम असानी से कर पाते हो आप अपने हाथों के हिसाब से इस गैजट का एंगल सेट कर सकते हो और आप अपने आफिस का काम अच्छी तरह से कर सकते हो यह एक स्टील सिलिकॉन से बना हुआ है यह गैजट बहुत ही अच्छा है फोल्डेवल है और इसको आप असानी से क्यारी कर सकते हैं